Hello everyone, welcome to my channel Arz to Falak. आज का प्रश्न Simple interest पर है। इससे पहले पार्ट फाइव में मैंने इसी तरह का एक प्रश्न हल करके दिया है। मैं डिस्क्रिप्शन में उस video का लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर के उस video को देख सकते हैं। उसी तरह का ठीक ये दूसरा प्रश्न है। ये sum of money lent at simple interest amounts to four thousand seven hundred forty five in three years and to five thousand four hundred seventy five in five years. Find the sum and rate percent per annum. मतलब कोई राशि Simple interest पर उधार लिया गया या दिया गया, वो राशि तीन साल में चार हज़ार सात सौ पैंतालीस रुपये, पाँच साल में पाँच हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये हो जाता है। तो क्यों ऐसा होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि उसमें ब्याज आकर के जुड़ता है। मतलब ये हुआ कि तीन साल पहले ये राशि इससे कम था, जो उसका प्रिंसिपल यानी मूलधन था, वो राशि ब्याज लगने के बाद सैंतालीस सौ पैंतालीस रुपये हुआ तीन साल के बाद। और वही राशि यदि आप पाँच साल तक छोड़ देते हैं बैंक में या किसी के पास, तो उसी दर से, उसी rate of interest से पाँच हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये हो जाता है। तो अब देखिए, find the sum and rate percent per annum, यानी आपको वो अमाउंट निकालना है कि अमाउंट था कितना, और साथ ही ये भी निकालना है कि इसमें रेट क्या है, यानी दर प्रतिशत वार्षिक कितना निकलेगा, वो भी आपको प्राप्त करना है। तो चलिए, क्वेश्चन जितना है मेरे ख्याल से इसका आंसर उससे भी छोटा होगा। देखिए कैसे बनाते हैं। सबसे पहले आपको लिखना है क्या, अमाउंट इन फाइव ईयर्स, यानी वो अमाउंट पाँच साल में कितना बनता है, पाँच हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये। अमाउंट इन थ्री ईयर्स चार हज़ार सात सौ पैंतालीस रुपये। तो दो साल का अंतर हो गया, पाँच साल से तीन साल का मतलब दो साल, दो साल अधिक रहा तो अमाउंट चार हज़ार सात सौ पैंतालीस से कितना ज़्यादा बढ़ गया, तो इसको हम घटा देते हैं। इंटरेस्ट इन टू ईयर्स, यानी दो साल में ब्याज सात सौ तीस रुपये हो गया। अब इंटरेस्ट इन वन ईयर, पहले हम एक साल का निकाल लेंगे तो उसको सात सौ तीस को आधा कर दिए तो तीन सौ पैंसठ रुपये हो गया। अब चूँकि ये तीन साल में बढ़ करके होता है पाँच हज़ार चार सौ पचहत्तर रुपये, इसीलिए तीन साल का आप ब्याज निकाल लेते हैं। तो एक साल का ब्याज को हमने तीन से गुना कर दिया है तो एक हज़ार पंचानबे रुपया ये तीन साल का ब्याज प्राप्त हो गया। देखिए मूलधन बराबर चार हज़ार सात सौ पैंतालीस, ये तीन साल में हुआ था। तीन साल में कितना इसमें भरा था, दस सौ पंचानबे, तो दस सौ पंचानबे यहाँ पहले ही मैंने निकाल के रख दिया है, तीन साल का घटा दिए तो ये मेरा मूलधन निकल गया। ये दर का फॉर्मूला है ब्याज गुना सौ बटे मूलधन गुना समय। तो इसको बाद में लिखना था, पहले ही लिख दिया मैंने, चलिए कोई बात नहीं, अब यहाँ दोबारा नहीं लिखूंगा। अब ब्याज इसमें कितना होता है, अब तीन साल का ही आपको सब कुछ निकालना है। तो तीन साल में ब्याज है दस सौ पंचानबे, ब्याज गुना सौ बाई मूलधन यानी पी प्रिंसिपल, मूलधन कितना है छत्तीस सौ पचास, मूलधन गुना समय, समय तो तीन साल, चूँकि तीन साल ही का हम निकाल रहे हैं तो इसको छोटा कर देंगे हम, एक जीरो और एक जीरो यहाँ से काट देते हैं, तीन से फिर इसको काट देंगे, ये तीन तिया नौ, एक उन्नीस, तीन छः के अठारह, एक पंद्रह, तीन पंचे पंद्रह, यानी तीन सौ पैंसठ हो गया। देखिए यहाँ भी तीन सौ पैंसठ, यहाँ भी तीन सौ पैंसठ, दोनों को काट दिए, अब बच गया मेरे पास दस, तो ये दस परसेंट इसका रेट निकल गया। तिरपन परसेंट लोग ऐसे होते हैं जो अनसब्सक्राइब हैं हमारे चैनल के, वो video को देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते हैं, जबकि सैंतालीस परसेंट सब्सक्राइब वाले देखते हैं। तो आपसे आग्रह है कि आप भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें।